हेलो दोस्तों मैं शिवानी योर वस्ता की यूटूब चैनल पर आप सभी दोस्तों का स्वागत करती हूं आज बहुत ही स्पेशल एपिशोड जाने वाला है आप दोस्तों के लिए रोज तो हम लोग पढ़ाई करते हैं लेकिन आज उस पढ़ाई की पढ़ाई को मतलब कैसे हम लोग करें ताकि हमारी सफलता एकदम नश्यत हो जाए कि कहते हैं ना कि मान लो तो हार है और ठाल लो तो जीत है बिल्कुल ऐसा ही उदहरत हमारे सामने बैठे हैं यह मेरा स्टूडेंट सारीं खान जो की मैं आपको बता दूँ यह देखने में बहुत ही छोटा सा बच् लिटल आइस्टील ओफ इंडिया तो लिटल आइस्टील ओफ इंडिया कैसे है या बताईए हमारे दर्श्रकों को पहले तो मैं शिवानी माम को थैंक करना चाहूंगा कि जो मेरा फॉस्ट इंटर्व्यू था मेरी लाइफ का फॉस्ट इंटर्व्यू वो शिवानी माम ने यह लिया था, that was a year ago, मैं इसी spot पे आया था and तब Shivani Ma'am ने मेरा interview लिया था and then my progress even started more rapidly and मैं और rapidly grow करने लगा in my own particular field of physics and mathematics and since 2-3 दिन पहले I just made a world record in physics and that is the thing कि सबसे पहले मैं Shivani Ma'am के ही पास आया हूं to receive my blessings, क्योंकि? बहुत बहुत शुपकामना है शारिम आपको और देखो हम लोग teacher है और as a teacher एक teacher की सबसे बड़ी खुशी यही होती है कि उसका बच्चा कुछ अच्छा करे और अच्छा क्या तुमने तो मतलब अच्छा के ऊपर अगर हम लोग पावस लगाए तो 1000 पावर भी कम है तुमने इतना बड़ा काम कर दिया आज मैं दर्श को इतनी खुश हो कि अपने खुशी का इजहार भी आपसे किन लफजों में करूँ मैं समझ नहीं पा रही हूँ तो शारीम ने जैसा की बताया कि हमने पिछले साल एक इंटर्व्यू किया था मुझे तभी पता था कि यह जो बच्चा है ना यह नॉर्मल नहीं है ठीक है यह एक वंडर बॉय है और यह बिल्कुल किसे ने किसे दिन वर्ड रिकॉर्ड बनाएगा ही तो हम लोगों ने एक इस चैनल पर आप सभी से यह बात तो शेयर करना चाहते हैं कि यह जो पिछली एक साल का सफर रहा सारीम का वो कैसा रहा कितने स्ट्रगल सारीम को करने पड़े और क्या वो स्ट्रगल सारीम को क्योंकि छोटा बच्चा है यह कोई बहुत बड़ा एस्प्रेंट नहीं है इन ज्वाय फील करते हैं या फिर किस तरीके से अपनी जर्नी को आगे बढ़ाते हैं उसके बारे में आज हम सारीम से चर्चा करेंगे तो सारीम सबसे पहली एक चीज आप मुझे बताईए कि मैं देखती हूं आपके SK Wonder की यही आपका YouTube चैनल है तो उसमें आपकी बड़े जो डिसिकली रेग्ड़ी आती है किसी भी फील्ड आफ वरक में किसी फील्ड में अगर हम लोग रेग्लारीती की बात करें तो वह हमारे पैशन की वजशेहsey आती है कि जितना हम लोग पैशनेट हूंगे अपने फील्ड के Tわर तब उथ नितनी हमारे अंदर रेगुलरीटी आएगी लाइक कोई UPSC अगर हम लोग सपोस कर लेते हैं तो वो रेगुलर काम करता है 12 गंटे 15 गंटे क्योंकि उसे पता है कि अगर वो रेगुलर नहीं होगा तो शायद वो कि अपने एंबिशन नहीं एचिव कर पाएगा आएस नहीं बन पाएगा तो बिल्कुस सही कहा सारी में और दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारा यूर बस्ता यूटूब चैनल है वो लगाता है और किसी ने किसी एक्जाम की तयारी के उपर फोकस होता है तो मैं अ मैंने फिजिक्स पढ़ाया है और जब जब एक छोटा सा बच्चा अगर ठाल ले रहा है कि हां मुझे यह चीज कर लेनी है तो कोई भी मुझे नहीं लगता कि दुनिया मैं ऐसा कोई काम है कि अगर हम चाहें तो पूरा नहीं कर सकते और देखिए आज हिनों ने एक वर्ड यह यह नहीं किया था वर्ल रिकॉर्ड के ले तैंटी अगर देखिए प्रीड आपके पारें कैसा अगरें आपके पारें मीद्ट के ले बहुत ही प्रावड का यह मुझे होगा कि उनका बच्चा एक वंडर बॉय बन चुका है और एक वर्ड रिकॉर्ड रिकॉर्ड कर द जो कि अच्छे अच्छे को यह मतलब बहुत बड़ी चीज होती है तो बिल्कुल दिल से आपको दुआ है कि आप ऐसे ऐसे वर्ड रिकॉर्ड हमेशा कायम करते रहिए और हमाइने आपके बारे में एक चीज यह भी सुनी है कि आप मतलब लगातार यहां के चाहिए आपको प वृधर करूं तो इंडिया की मुस्ट हाइ अडल की कोलेज़ेस ंडिवल के स्टूडेस से मैंने बात कर लिया हूं लाइक अगर हम लूग इडा कॉलेजिस की बात करें पीद में एक एमय ती बॉंबे डैल रोड की Лंग囉 एड़की है कारकपर तो मैं मैग्समें आपको लि अच्छा पीटा आपके जो एसके वंडर केट्स के मैंने वीडियो देखे हैं उस पे बहुत सारी कमेंट्स आते हैं आपके पास तो बेसिकली लोग क्या सवाल आप से पूछते हैं क्या जानना चाहते हैं आपके बारे में जो most frequent questions होते हैं इस अच्छा पास के मैं कितने एर ओल्ड हूं और कॉन से क्लास में स्थडी करता हूं और रेस्ट क्वेस्ट्ट्स यूजरी फिजिक्स के कभी डिमांड़ेट क्वेस्ट्स होते हैं कुछ जिसन भी मैं सब्रेटली वीडियो बनाता हूं अच्छा वो जो बीदेमांड कस्टम कि मुझे हाफ फिजिक्स से इसलिए पसंद है क्योंकि फॉम्हें हमेशा से चाहता था कि मैं इस यूनिवोर्स को अंडिस्टैंड कर सकूं कि यह जो स्टास होते हैं ट्विंकल क्यों करते हैं कि रेंबो क्यों पॉर्म होती हैं तिंग्स लैक दाट कि जो हमारी संलाइट है तो यह इतना ही टाइम क्यों लेती है वाइस टेक एट टेकर शेक्स की फील्ड में आयाँ अच्छा अच्छा मतलब यह जूटी जूटी सवालों की विसे से यह बिल्कुल फिजिक्स की पीछे ही आगए देके दोस्तों आप लोगो ने सुना होगा ना यह चोटे बच्चे होते हैं तो ऐसे उट पटांग क्वेशन्स करते रहते हैं ममा से अपनी ओ ममा यह तारे क्यों चमक रहे हैं या फिर सनलाइट और देखे सारीम को यह क्वेशन्स इतने अच्छे लग गए कि बस उनकी मतलब तह तक जाने के लिए फिजिक्स की इतनी किताबे पढ़ चुके है तो बहुत ही मतलब इंट्रस्टिंग बचा है अच्छारी में चीज और बताइए हमारे तर्शकों को कि आप मतलब कितना बढ़ते हो क्या दिन बढ़ पढ़ती रहते हो या कुछ और भी अपने एंज्वाइमेंट के लिए क्लिए क्या करते हैं वेल इट्स नॉट की मैं सिर्फ टेक्स्ट बुक स्टड़ी करता हूं और फिजसक्स और पॉपलर टाइप की बुक्स होती है जो कि हम लोग कहीं भी कर सकते हैं और रीड कर सकते हैं जिसमें इक्वेशन नहीं होते दर इस हिस्ट्री कि कैसे यह कंसेट ड्वैलप हो इबड फिजसिस्ट तो इस आर मैक्सिममम टाम इन माई हैंड तो मतलब यह आप इनके कमरे देख लेंगे ना तो आपको लगेगा कि हाँ यह लाइबरेरी टाइक चोटी सी लाइबरेरी टाइप की इनोने बना रखी है और उसी के साथ और देखिए टाइम का कितना अच्छा यूटिलिएशन किया सारी मे आपको मैं यह बताने में मतलब मुझे बहुत हर्श हो रहा है कि जो लॉकडाउन का समय था कोविड नाइटीन का जो समय था हमारे देश में नहीं बलकि पूरी बिश्व पे बहुत ही एक बुरा साया था लेकिन कुछ लोगों ने इसका बहुत ही अच्छा फाइदा उठा हैं तो लिटिल एंस्टीन आफ इंडिया से हमारे दर्शक और मैं भी साथ में यह जानना चाहेंगे कि आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हो वेल बड़े होगे तो सिंस मेरा फिजिक्स के ही ट्वर्ट्स पैशन एंड इंटरस्ट है तो मैं फिजिक्स में ही काम करना चाह तो मैं दोनों थेरी से हम नोग फूरे यूनिवर्स की सारे स्केल को डिफाइन कर सके तो आप यह समझे कि सारे चाहते हैं कि यह पूरी दुनिया ही ने बलकि पूरा यूनिवर्स नकी मुठ्छे में आजा यह ना की खुद जानेंगे बल्कि हम सब को बताएंगे कि इस हमारे अपकमिंग साइंटिस्ट जो है हमारे रहष्यों को खुलने के लिए बिल्कुल अपनी तयारी को जारी किये हुए हैं अपने रिसर्च को कर रहे हैं और जल्द ही हम लोग इनके रहष्य के बारे में भी जानेंगे तो दोस्तों आपने जरूर यह चीज अपने मन में ब कि आपने ठाल लिया आज तो कोई भी चीज के रिक्वारमेंट याग उस का पूरा ना होना कोई भी चीज़ी नहीं तय करेग़ा आप सफल है और यह सब बाते करेंग आप सभी का बहुत बहुत सुक्रिया कि YOU अप लोगोंने हमारे चैनल को like, share, subscribe क्या Thank you